निजी दौरे पर बड़वानी आए जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट ने एक बार फिर पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह पर निशाना साधा है। राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सदन में वक्तव्य के बाद कांग्रेस छोड़ने को लेकर जो आरोप लगाए थे उस पर प्रतिक्रिया देते हुए सिलावट ने कहा कि हमें दिग्गी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, हम भाजपा कार्यकर्ता हैं और मध्य प्रदेश में जो सरकार बनी ये उन्हीं के आशीर्वाद से बनी है।
प्रदेश में सिंचाई का रकबा बढ़ाने के लिए जल संसाधन विभाग जन अभियान चलाने जा रहा है। आदिवासी जिले के समग्र विकास के लिए विभाग 312 करोड़ से 31 प्रस्तावों को मंजूर करने जा रहा है। इसमें 30,000 हेक्टेयर भूमि सिंचित होगी। साथ ही उन्होंने कहा कि हम भाजपा कार्यकर्ता हैं और भाजपा में सिंधिया जी को पर्याप्त सम्मान मिल रहा है। इसके लिए हमें दिग्विजय सिंह के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है।
एस मंडलोई, कार्यपालन यंत्री।
सर, क्या आदेश दिया मंत्री जी ने?
माननीय मंत्री जी का आकस्मिक दौरा था ये, जो पारिवारिक कारणों से था उनका। ये निर्देश दिया है मंत्री जी के साफ मंशा है कि ज़िले में छोटे तालाबों का निर्माण किया जाए, चूँकि टोपोग्राफी भौगोलिक स्थिति के हिसाब से तालाबों का निर्माण किया जाए। जैसे मंत्री जी को संज्ञान में लाए कि हमारे ज़िले में करीब 31 तालाब प्रस्तावित हैं, जिनकी साध्यता स्वीकृति दे देंगे तो करीब 312 करोड़ रुपए का व्यय आएगा और करीब 30,000 हेक्टेयर हमारे ज़िले में सिंचाई का रकबे में वृद्धि होगी। वर्तमान में 145 तालाब ज़िले में हैं और 145 तालाब से अभी 32,000 हेक्टेयर हम सिंचाई कर रहे हैं। पिछले जो 15 से 20 साल के बीच में भारी ग्रोथ आई है। हमारे जो 14,000 हेक्टेयर था हमें 32,000 हेक्टेयर ले गए। जी पहाड़ी है और सीमांत किसान है, डूब ज़्यादा होता है तो वो विरोध भी रहता है, तो हमारे बैराज बनाने से उनको लाभ ज़्यादा मिल रहा है। अभी जो फीडबैक हमको मिला, हमारे अभी ज़िले में करीब 25 बैराज बने हुए हैं पूरे में।
कितने बैराज
हमने योजना अनुसार डेब को पूरा ट्रैप किया है, गोई को ट्रैप किया है, अनेर को ट्रैप किया है, कनेर को ट्रैप किया है और ज़िले में और छोटे छोटे जो नदी नाले हैं उनको ट्रैप किया है। अभी बाकी लक्ष्य है अभी मोगरी खेड़ा की। मोगरी को पूरा हमने एक मास्टर प्लान बना के किया है, कॉम्प्लेक्स बनाया उसका, क्योंकि ज़्यादा लोगों की ज़मीन भी डूब में ना आए और लोगों को सही तरीके से लाभ मिले।
हाँ सर, लैंड इक्वाइजेशन के कारण कोई प्रोजेक्ट आपका डिले है?
नहीं, अभी कोई लंबित नहीं हमारे लैंड एक्विजिशन के कारण सुचारू रूप से।
सर, ये जिला अध्यक्ष महोदय ने जलगोन तालाब को अनियमितता को लेकर बात रखी है मंत्री के साथ।
नहीं, जलगोन अभी मैं देखूंगा, इंस्पेक्शन करूंगा। अभी तक मेरे संज्ञान में ऐसी कोई वो नहीं आई है, क्योंकि आज माननीय जिलाध्यक्ष महोदय ने बोला है तो उसकी रिपोर्टिंग मैं ज़रूर लूँगा।
एक बड़वानी दौरे पे मध्य प्रदेश की आत्मा हमारा आदिवासी है। समाज का, प्रगति का, मध्य प्रदेश का विकास जब हम सोचते हैं, तो जो 89 ब्लॉक है, इनका ब्लॉक हो तो हम समग्र विकास की बात सोच सकते हैं। सम्मान सद्य मंत्री जी मेरे साथ हैं, संगठन मेरे साथ है। बड़वानी को मैंने निर्देश दिए सारे अधिकारियों को, कौन सी नई सौगात, कौन सी नई योजना हम दे सकते हैं। एक वर्षों से नर्मदा घाटी की योजना जो पड़ी है उसको है, कौन सी योजना लोर गई, और वो जो हम बोलते हैं कि बड़वानी की वो विकास और प्रगति की नींव की पत्थर साबित होगी, उसको पूरा करने का प्रयास मैं मध्य प्रदेश के लोकप्रिय मुख्यमंत्री शिवराज जी से बात करूंगा, सांसद से बात करूंगा और हम लोग मंत्री जी के साथ, संगठन के साथ जाकर बात करेंगे।
लोर गई, लोर गई, लोर गई।
जिले में अब तक 31 योजना प्रस्तावित हैं, उनका मैं कम से कम जिले की 30 करोड़ की
30,000 हेक्टर सर, 315 करोड़।
30,000 किसानों की
हाँ, 30,000 हेक्टर सिंचाई का
30,000 हेक्टेयर किसानों को सिंचित का लक्ष्य
312 करोड़।
हमने रखा है और 312 करोड़ की प्रस्तावित योजना है, उसको समय लगेगा और हम जल्दी से प्रयास करेंगे। और एक आंदोलन चलाने की बात कर रहे हैं। हमारा जो सिंचित एरिया रकबा कैसे बढ़े, जितने भी तालाब हैं, चाहे वो पंचायत के हों, जनपद के हों, जिला पंचायत के हों। मेरी अभी सम्मानीय कलेक्टर साहब से बात हुई, वो करेंगे, सिंचाई वाले करेंगे। इनके ऊपर जितने भी तालाबों पर कई वर्षों से गहरीकरण, सौंदर्यीकरण और उनका जीर्णोद्धार ये होना चाहिए। जितने भी तालाब पे अतिक्रमण ये तुरंत हटना चाहिए। और एक जन आंदोलन से हर जिले में मध्य प्रदेश के जो सबसे बड़े तालाब हैं, यहाँ एक कितने हेक्टर, 400 हेक्टर का तालाब है,
400 हेक्टर का बड़ा शेल्टर है।
एक बड़ा तालाब, उसको हम जन सहयोग से बनाने का प्रयास करेंगे। बड़वानी जिले के दो, मध्य प्रदेश के हर जिले के दो तालाब को हम जन आंदोलन के रूप में लेंगे, जिससे कि कृषि का रकबा बढ़े।
निमाड़ में नहरों की हालत खराब है, किसानों को पानी नहीं मिल पा रहा है, नहरें टूट फूट रही है, क्या कहोगे?
जो मेरे संज्ञान में आई है, सारे अधिकारियों को निर्देश दे दिए गए हैं, किसानों की भावनाओं के साथ कोई भी खिलवाड़ नहीं किया जाएगा। जो नहर जिस उद्देश्य को लेकर, जिस लक्ष्य को लेकर, जिस संकल्प के साथ बनाई गई थी कि किसानों को पानी मिले, वो हम पूरा करेंगे।
मंत्री जी, ज्योतिरादित्य सिंधिया भाजपा में आए हैं, क्या उन्हें वही मान सम्मान मिल पा रहा है? संतुष्ट है वो?
हम सब भाजपा के कार्यकर्ता हैं, देखिए तो भाजपा कार्यकर्ता हूँ, वो भी भाजपा कार्यकर्ता वरिष्ठ हैं।
सर ये डिनर पॉलिटिक्स क्या है? पहले कैलाश जी के वहाँ, फिर ताई के यहाँ।
आप बोलो, हम भाजपा के संस्कार, भाजपा की संस्कृति, मैं आप बोलता हूँ ना, वहाँ कांग्रेस में व्यक्ति महत्वपूर्ण था, यहाँ मेरा संगठन महत्वपूर्ण है।
पर दिग्विजय सिंह का आरोप है कि अंतिम पंक्ति में महाराज बैठ रहे हैं, कांग्रेस में तो प्रथम पंक्ति में।
ये संगठन के उनके प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं हमको। आज जो कुछ हो रहा है सब उनके आशीर्वाद से ही हो रहा है। हमारी जो मामा।
वॉइस ऑफ राइट्स के लिए बड़वानी से विजय निकुम की रिपोर्ट।